हमारा नेक्स्ट टॉपिक है यादृच्छिक चर का प्रायिकता बंटन। एक ऐसा चर जिसका मान संयोग द्वारा निर्धारित हो यादृच्छिक चर कहलाता है। यहाँ संयोग से निर्धारित का अर्थ यह है कि चर के मान यादृच्छिक प्रयोग के परिणामों पर आधारित होते हैं, अर्थात किसी यादृच्छिक प्रयोग के संभावित परिणाम ही यादृच्छिक चर के मान हो सकते हैं। अब यदि ये मान हम देखें कि x मान ले सकता है x1, x2, x3, xn और px जो संबंधित प्रायिकताएं हैं वो px1, px2, px3, pxn हो तो सिग्मा pxi का जो है मान वो एक के बराबर होता है। अर्थात यदि हम इन प्रायिकताओं का योग करें तो वह एक के बराबर आएगा। अब हम समझते हैं कि यादृच्छिक चर का माध्य से क्या अभिप्राय है। तो यदि यादृच्छिक चर x के मान x1, x2, x3, xn हैं और जो संगत प्रायिकताएं हैं वो p1, p2, p3, pn हैं, तो यादृच्छिक चर का मान म्यू बराबर होता है ई एक्स, इसे हम ई एक्स या म्यू से दिखाते हैं। ये मान होगा सिग्मा आई बराबर एक से एन तक पी आई इंटू एक्स आई के बराबर। तो यादृच्छिक चर का जो माध्य है उसे हम क्या करते हैं कि P1 को x1 से गुणा कर देंगे, P2 को x2 से गुणा कर देंगे, इसी प्रकार Pn को xn से गुणा कर देंगे और उनका हम योग ले लेते हैं। तो इसे हम संकेत रूप में किस प्रकार से दिखाते हैं कि सिग्मा आई बराबर एक से n P I X I के बराबर, और इसे हम यादृच्छिक, इसे हम यादृच्छिक चर का माध्य कहते हैं या हम इसे कहते हैं प्रत्याशा एक्सपेक्टेशन। ई एक्स और म्यू इसका मान सिग्मा आई बराबर एक से n P I X I के बराबर होता है। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है यादृच्छिक चर का प्रसरण, variance of a random variable.
यदि यादृच्छिक चर x के संभावित मान x1, x2, x3, xn हों और प्रायिकताएं p1, p2, pn हैं, तो यादृच्छिक चर का प्रसरण, जिसे हम लिखते हैं VAR x, अर्थात variance ऑफ x, जिसे हम सिग्मा स्क्वायर से दिखाते हैं, वो बराबर होता है सिग्मा i बराबर एक से n x i minus mu का whole square into P I, जहां म्यू क्या है, जहां म्यू यादृच्छिक चर का माध्य है, या हम इसे लिख सकते हैं तो हमारा दूसरा सूत्र है सिग्मा आई बराबर एक से n x I square into P I minus mu square. तो इन दो सूत्रों की मदद से हम यादृच्छिक चर का प्रसरण या variance ज्ञात कर सकते हैं। हम अब अगले टॉपिक को समझते हैं। हमने यादृच्छिक चर का माध्य और प्रसरण ज्ञात करने का ज्ञात करने के सूत्र हमने देख लिए हैं। अब हम अगला टॉपिक है हमारा बर्नौली अभिप्रयोग। तो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है बर्नौली अभिप्रयोग। एक ऐसा प्रयोग जिसके दो परिणाम हों, सफलता या असफलता, ये संभव हों, बर्नौली अभिप्रयोग कहलाता है, बर्नौली ट्रायल कहलाता है, बर्नौली का एक्सपेरिमेंट कहलाता है। तो एक ऐसा अभिप्रयोग जिसके दो ही परिणाम हो सकते हैं, या तो सक्सेस है, सफलता है, या असफलता है। अब यहां हम देखते हैं कि यदि सफलता की प्रायिकता को हम P द्वारा दिखाएं और तो और असफलता की प्रायिकता Q द्वारा दिखाएं, P भी धनात्मक है और Q भी धनात्मक है, तो P प्लस Q बराबर एक होगा। अर्थात इन दो परिणामों के अलावा कोई और परिणाम संभव नहीं है। तो या तो हमें सफलता मिलेगी या असफलता मिलेगी। P प्लस Q का मान एक के बराबर है। तो एक बर्नौली पर के अभिप्रयोग के लिए यह आवश्यक होता है कि पहला तो यह है कि अभिप्रयोगों की संख्या परिमित है, लिमिटेड है। अभिप्रयोग जो हमने एक्सपेरिमेंट्स किए हैं, ट्रायल्स किए हैं, उनकी संख्या परिमित है, सीमित है। दूसरा यह है कि प्रत्येक अभिप्रयोग के दो ही परिणाम हो सकते हैं, या तो सफलता है या असफलता है।
तीसरा यह है कि प्रत्येक अभिप्रयोग में किसी परिणाम की प्रायिकता समान है, अर्थात जो हम कोई प्रयोग करते हैं वो किसी परिणाम की प्रायिकता प्रत्येक प्रयोग में या तो सफल है या असफल है, इसकी प्रायिकता समान है, इक्वल है। और चौथा ये है कि अभिप्रयोग स्वतंत्र हैं, इंडिपेंडेंट हैं। तो किसी बर्नौली प्रयोग के लिए क्या आवश्यक चार तथ्य हैं? वो चार आवश्यक तथ्य हैं, अभिप्रयोगों की संख्या परिमित है, प्रत्येक अभिप्रयोग के दो ही परिणाम हो सकते हैं, या तो सफलता या असफलता। तीसरा है प्रत्येक परिणाम, प्रत्येक अभिप्रयोग में किसी परिणाम की प्रायिकता समान है। और चौथा यह है कि अभिप्रयोग स्वतंत्र है। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है द्विपद बंटन, binomial distribution. एन स्वतंत्र परीक्षणों में, में से आर सफल परीक्षण है और एन माइनस आर असफल परीक्षण हो तो आर सफलताओं की प्रायिकता पी एक्स बराबर आर होती है एन सी आर पी की पावर आर क्यू की पावर एन माइनस आर, जहां आर का मान 0 1 2 3 अप टू एन हो सकता है। यहाँ बाइनोमियल बंटन का, बाइनोमियल बंटन से हम आर सफलताओं की प्रायिकता किस प्रकार से ज्ञात करते हैं, उसका सूत्र है पी एक्स बराबर आर एन सी आर गुणा पी आर, पी की पावर आर क्यू की पावर एन माइनस आर के बराबर होती है। यहाँ पी और क्यू सफलताओं और असफलताओं की प्रायिकताएं हैं, जहां पी प्लस क्यू एक के बराबर है और हम इस परिणाम को द्विपद बंटन कहते हैं। तो यदि n स्वतंत्र परीक्षणों में से r सफल परीक्षण हैं, n माइनस आर असफल परीक्षण हैं, तो द्विपद बंटन की मदद से इस सूत्र से हम r, आर सफलताओं की प्रायिकता को ज्ञात कर सकते हैं। प्रायिकता से संबंधित इन तथ्यों और सूत्रों के बाद अब हम इस चैप्टर के प्रश्नों को हल करते हैं।